Structure and bonding के लेक्चर नंबर सेवन्थ में आपका हार्दिक स्वागत है। आज इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एप्लीकेशन ऑफ Inductive Effect, प्रेरणिक प्रभाव के अनुप्रयोग। पिछले लेक्चर में हमने Inductive Effect को डिस्कस किया था। आज Inductive Effect के ऑर्गेनिक chemistry में क्या-क्या एप्लीकेशन से कहाँ-कहाँ पर प्रेरणिक प्रभाव का यूज होता है उसको अच्छे से डिस्कस करेंगे। एप्लीकेशन ऑफ Inductive Effect, सबसे फर्स्ट एप्लीकेशन है stability of intermediates. Intermediates के स्थायित्व को निकालने में Inductive Effect की क्या एप्लीकेशन है। दूसरा, carbonyl compounds की रिएक्टिविटी में। Third, reactivity of alcohols, reactivity of alkyl halides, acidic nature of compounds और basic nature of compounds. Reactivity of alcohols को मैंने alcohol वाले चैप्टर में अलग से वीडियो बनाया इसका, तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दूंगा, तो आप वहां जाके इसकी reactivity of alcohols को देख सकते हैं, या आप प्लेलिस्ट में जाकर alcohol के प्लेलिस्ट में जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। एसिडिक नेचर ऑफ कंपाउंड्स और बेसिक नेचर ऑफ कंपाउंड्स को हम रिजोनेंस और हाइपर कंजुगेशन पढ़ने के बाद में डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर में हम stability of intermediates, reactivity of carbonyl compounds और reactivity of alkyl halides में Inductive Effect की क्या एप्लीकेशन है उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम stability of intermediates, मध्य स्थायित्व निकालने में एप्लीकेशन। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन, कार्बोडायनाइन का स्थायित्व निकालने में। तो stability of carbocation directly proportional to plus R, plus H, plus I और inversely proportional to minus R, minus H और माइनस आई। यहाँ पर आर का मतलब होता है रिजोनेंस, अनुनाद, और एच का मतलब है हाइपर कंजुगेशन, अति संयुग्मन। प्लस का मतलब है इलेक्ट्रॉन देने वाले ग्रुप्स। क्लियर। तो कार्बोकेटाइन, कार्बोकेटाइन में कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, उसके पास इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, कमी होती है। तो वे ग्रुप या एटम जो कि इलेक्ट्रॉन देकर उस कार्बन के पॉजिटिव चार्ज को ख़त्म कर दे, उसको न्यूट्रलाइज कर दें, वह उस कार्बोकेटाइन का स्थायित्व को बढ़ाते हैं, पहली चीज़। ठीक है। तो प्लस जितना भी plus I effect, plus H, plus R है, वो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे। अपन Inductive Effect पढ़ चुके हैं, तो प्लस आई वाले कौन कौन से ग्रुप्स हैं और माइनस आई वाले कौन कौन से ग्रुप्स हैं वो हम उस टेबल में पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल्स के सहायता से इस स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन के को समझने की कोशिश करते हैं। क्लियर। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देना आप कि more electronegative element has a tendency to be a negative charge and less electronegative element has a tendency to be a positive charge, यानी कि अधिक विद्युत ऋणी परमाणु क्लियर, नेगेटिव चार्ज रखने की क्षमता रखता है और कम विद्युत ऋणी परमाणु पॉजिटिव चार्ज रखने की क्षमता रखता है। यानी कि नेगेटिव चार्ज किस पर स्टेबलाइज होगा? अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर। और पॉजिटिव चार्ज किस पर ज़्यादा स्टेबलाइज होगा? कम विद्युत ऋणी परमाणु पर। यहाँ पर एक एग्जाम्पल है जिसमें C H three C H two plus C H two double C H plus और C H double one C plus है। तो यहाँ पर इस कार्बन का संकरण है एस पी थ्री, इस वाले कार्बन का संकरण है एस पी टू और इस वाले का क्या है एस पी। क्लियर, तो एस पी में परसेंटेज कैरेक्टर ज़्यादा होता है एस पी टू से और एस पी टू में ज़्यादा होता है एस पी थ्री से। तो जिसमें परसेंटेज कैरेक्टर ज़्यादा होगा उस ऑर्बिटल में पॉजिटिव चार्ज कम स्टेबल होगा। ये हम पढ़ चुके हैं क्योंकि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, क्योंकि परसेंटेज कैरेक्टर जितना ज़्यादा होगा उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा होगी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज़्यादा होगी तो उसकी माइनस चार्ज रखने की क्षमता ज़्यादा होती है, पॉजिटिव चार्ज रखने की क्षमता कम होती है, वह पॉजिटिव चार्ज को डिस्टेबलाइज करता है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी किसकी होगी? एस पी थ्री वाले कार्बन में पॉजिटिव चार्ज जहाँ, फिर इसकी। ये पहला एग्जाम्पल हो गया। दूसरे एग्जाम्पल देखते हैं। दूसरे एग्जाम्पल में देखो <coughs> यहाँ थ्री मेंबर रिंग में पॉजिटिव चार्ज, फोर मेंबर और फाइव मेंबर रिंग में। हम जब Inductive Effect का वीडियो पढ़ चुके हैं तो यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज है ये बाहर वाले ऑर्बिटल्स में, क्लियर, तो बाहर वाले ऑर्बिटल्स में जिसमें परसेंटेज कैरेक्टर सबसे कम होगा तो उसमें पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल होगा। क्लियर, तो बाहर वाले ऑर्बिटल्स में परसेंटेज कैरेक्टर किसमें कम होता है? जिसमें बॉन्ड एंगल बाहर वाले ऑर्बिटल्स में कम होगा। क्लियर, तो यहाँ पर देखो आप, यहाँ बॉन्ड एंगल अंदर वाला सबसे कम, फिर अंदर वाले में थोड़ा सा ज़्यादा और फाइव मेंबर में और भी ज़्यादा बॉन्ड एंगल होता है। तो बाहर फाइव मेंबर रिंग में अंदर सबसे ज़्यादा बॉन्ड एंगल इन दोनों के कंपेयर में, तो बाहर बॉन्ड एंगल कम होगा। बाहर बॉन्ड एंगल जब कम होगा ऑर्बिटल्स में तो वहाँ पर परसेंटेज कैरेक्टर कम होगा। परसेंटेज कैरेक्टर कम होगा तो इस वाले कार्बन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी फोर मेंबर और थ्री मेंबर से कम होगी, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज स्टेबल होगा। तो फाइव मेंबर रिंग वाले की स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा, फिर फोर मेंबर और फिर थर्ड मेंबर, हम पढ़ चुके हैं। थर्ड एग्जाम्पल है C T three plus, C D three plus और सी एच थ्री प्लस। ये भी हम plus I effect, plus I का जो ऑर्डर जो टेबल में पढ़ा था कि कौन कौन से ग्रुप हैं, तो ट्राइटियम वाले सी टी थ्री प्लस का प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल। फिर सी डी थ्री प्लस और सबसे कम किसका होता है, सी एच थ्री प्लस का, तो यहाँ पर ऑर्डर होगा सी टी थ्री सबसे ज़्यादा, सी डी थ्री और फिर सी एच थ्री। अगला एग्जाम्पल देखो, ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन, ये टू डिग्री और ये थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन। यहाँ पर वन डिग्री में एक ही सी एच थ्री ग्रुप है जिसका प्लस आई लग रहा है, यहाँ पर दो हैं जो प्लस आई इफेक्ट लग रहा है और यहाँ पर तीन है। तो यहाँ पर थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन में तीन तीन एल्काइल ग्रुप्स इस कार्बन पर <coughs> इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहे हैं, जिससे यहाँ पॉजिटिव चार्ज आसानी से ख़त्म हो जाएगा और इसको आसानी से न्यूट्रलाइज करेंगे। तो थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन मोर स्टेबलाइज होता है क्योंकि यहाँ तीन ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट लग रहा है, जबकि टू डिग्री में दो ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट लग रहा है और वन डिग्री में ओनली वन का। तो ऑर्डर क्या होगा, थ्री डिग्री, टू डिग्री और वन डिग्री कार्बोकेटाइन। अब बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑफ कार्ब एनायन। जिस कार्ब एनायन में जो नेगेटिव है माइनस आर, माइनस एच और माइनस आई, क्लियर, यानी कि जो उस कार्ब एनायन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ डिस्प्लेस कर दे और उसको न्यूट्रलाइज कर दें, वो उस कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे। तो माइनस आर सबसे ज़्यादा, फिर माइनस एच, फिर माइनस आई, ठीक है। तो stability of carbon proportional to minus R, minus H, minus I और inversely proportional to plus R, plus H और प्लस आई। एग्जाम्पल्स अपने वही है, बस यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज की जगह क्या लिया है अपन ने, नेगेटिव चार्ज, क्लियर। सेम यहाँ पर एस पी थ्री या एस पी टू और यहाँ एस पी। तो जिस कार्बन में नेगेटिव चार्ज है उस कार्बन में अगर परसेंटेज कैरेक्टर ज़्यादा है, जिस ऑर्बिटल में है ये, <coughs> तो यहाँ एस पी वाले ऑर्बिटल में नेगेटिव चार्ज, तो एस पी का परसेंटेज कैरेक्टर ज़्यादा होता है, उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा होगी तो उसको नेगेटिव चार्ज रखने की क्षमता भी उसकी ज़्यादा होगी। तो एस पी वाला में सबसे ज़्यादा, फिर एस पी टू, फिर सबसे कम एस पी। अगला example three member, four member, five member, clear. तो यहाँ थ्री मेंबर रिंग में अंदर बॉन्ड एंगल कम है तो बाहर बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा, बाहर वाले तो बाहर बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा ऑर्बिटल्स में परसेंटेज कैरेक्टर ज़्यादा होगा, परसेंटेज कैरेक्टर ज़्यादा होगा तो वो ऑर्बिटल्स छोटे और मोटे हो जाते हैं, छोटे और मोटे होंगे तो ये नेगेटिव चार्ज कार्बन के न्यूक्लियस के ज़्यादा नज़दीक होगा, उस कार्बन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव ज़्यादा होगी तो नेगेटिव चार्ज बियर करने की टेंडेंसी भी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर <coughs> थ्री मेंबर रिंग में का सबसे ज़्यादा, फिर फोर मेंबर रिंग, क्योंकि फोर मेंबर रिंग में थ्री मेंबर रिंग की तुलना में बॉन्ड एंगल अंदर वाला ज़्यादा हो जाता है, इसलिए बाहर वाले ऑर्बिटल्स में परसेंटेज कैरेक्टर कम हो जाते हैं और फाइव मेंबर रिंग में और भी कम हो जाएंगे। तो यहाँ पर जब बाहर वाले ऑर्बिटल्स में परसेंटेज कैरेक्टर कम होंगे तो उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी भी कम होगी और नेगेटिव चार्ज बियर करने की टेंडेंसी भी कम होगी। तो थ्री मेंबर सबसे ज़्यादा, फिर फोर मेंबर और फिर फाइव मेंबर। इसी प्रकार C T three, C D three, C S three. तो सी टी थ्री का हमें पता है कि प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा होता है, प्लस आई इफेक्ट जब ज़्यादा होगा तो उसमें नेगेटिव चार्ज बियर करने की टेंडेंसी कम होगी, क्योंकि प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा मतलब उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कम।
क्लियर। और सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट सबसे कम है इनमें, मतलब इसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी इन दोनों से सी टी थ्री और सी डी थ्री से ज़्यादा है, तो नेगेटिव चार्ज रखने की क्षमता भी ज़्यादा होगी। इसी प्रकार वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री का आप एनायंस में बात करते हैं। वन डिग्री में एक ही मेथिल ग्रुप है जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज कर रहा है, टू डिग्री में दो ग्रुप इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज। देखो हमने अभी पढ़ा कि चार्ज स्पीसीज न्यूट्रलाइज होना चाहती है। न्यूट्रलाइज कैसे हो सकती है? अगर पॉजिटिव चार्ज वाले के साथ कोई इलेक्ट्रॉन देने वाला है तो उसको इलेक्ट्रॉन देकर उसको न्यूट्रलाइज कर दे, या नेगेटिव चार्ज है तो उसको इलेक्ट्रॉन किसी को देकर नेगेटिव चार्ज वाला अपने आप को न्यूट्रलाइज कर ले, या वो नेगेटिव चार्ज को कैसे भी उसको डिलोकलाइज कर ले, जिससे उस पर कम से कम कम से कम चार्ज होना चाहिए स्पीसीज पे। ठीक है, जितना ज़्यादा चार्ज होगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही ज़्यादा कम हो जाएगी। तो यहाँ पर थ्री डिग्री कार्ब एनायन में तीन एल्काइल ग्रुप पॉजिटिव जिनका प्लस आई इफेक्ट लग रहा है, वह इस कार्बन पर जिस पर ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज है उस पर और ज़्यादा चार्ज डेंसिटी बढ़ाते हैं, और जितनी ज़्यादा चार्ज डेंसिटी हो जाती है तो उस कार्बन की स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा कम हो जाएगी। तो थ्री मेंबर की थ्री डिग्री की सबसे कम, फिर टू डिग्री की और फिर वन डिग्री की। तो ये बात हो गई थी हमने स्टेबिलिटी ऑफ कार्ब एनायन में। अब बात करते हैं reactivity of carbonyl compounds. Carbonyl compounds की रिएक्टिविटी ने Inductive Effect किस प्रकार से हेल्प करता है। तो देखो कार्बोनिल जो कंपाउंड्स होते हैं वो देते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स रिएक्शन कैसी होती है? Nucleophilic addition. यहाँ पर रिएक्शन किस प्रकार से होगी? देखो कार्बोनिल कंपाउंड में कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन होता है, तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कार्बन से ज़्यादा होने के कारण इस कार्बन और ऑक्सीजन के पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स किधर मूव करेंगे? ऑक्सीजन की तरफ। जब ऑक्सीजन की तरफ मूव करते हैं तो इस कार्बन पर आता है पार्शियल पॉजिटिव चार्ज और इस ऑक्सीजन पर क्या आता है? पार्शियल नेगेटिव चार्ज। ठीक है, जब पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है तो फिर इस पर करता है न्यूक्लियोफाइल अटैक। <coughs> ये देखो नीचे रिएक्शन देखो आप कि न्यूक्लियोफाइल वे नाभिक स्नेही और इलेक्ट्रॉन स्नेही। नाभिक स्नेही तो क्या होता है? नाभिक को स्नेह करने वाला, मतलब जिसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है वो तो वह वहाँ पर अटैक करता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है। क्लियर। तो नाभिक स्नेही कहाँ पर अटैक करेगा? पहले तो रिएक्टेंट में उस साइड पर अटैक करता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होती है, और जितनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी तो न्यूक्लियोफाइल का आसानी से अटैक पॉसिबल होगा, आसानी से उसका अटैक होगा। क्लियर। और अगर पॉजिटिव चार्ज के उसमें कम से कम होगा तो न्यूक्लियोफाइल का अटैक भी मुश्किल होगा। क्लियर। और इसी प्रकार इलेक्ट्रोफाइल कहाँ अटैक करता है? जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल होता है इलेक्ट्रॉन स्नेही, उसके पास इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है? कमी। जब उसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, इलेक्ट्रोफाइल रिएक्टेंट की उस साइड पर अटैक करता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है।
क्लियर? तो कार्बोनिल कंपाउंड्स की जो कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शंस होती है वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस होती है। तो यहाँ पर देखिए, अब कार्बन ऑक्सीजन के बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जब ऑक्सीजन की तरफ जाएंगे तो इस कार्बन पर क्या जाता है, पॉजिटिव चार्ज। जब इस पॉजिटिव चार्ज आएगा तो न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर अटैक करेगा कार्बन पर, तो कार्बन से जुड़ गया न्यूक्लियोफाइल, ऑक्सीजन पर आ गया नेगेटिव चार्ज। ये जो फर्स्ट स्टेप है वो स्लो स्टेप है और रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। क्लियर? यानी कि अभिक्रिया की जो दर निर्धारित होगी वो फर्स्ट स्टेप से होती है। अब सेकंड स्टेप में क्या होता है, जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वह फास्ट रिएक्शन होती है ये, और इस इलेक्ट्रोफाइल इस ऑक्सीजन पर जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है वहाँ पर ऐड हो जाता है, ऑक्सीजन के साथ ऐड हो जाता है। तो इस प्रकार से ये कार्बोनिल कंपाउंड्स की रिएक्शन मैकेनिज्म होती है। देखिए, कोई भी रिएक्शन हो, अगर आपको रिएक्टेंट में ये पता चल जाए कि किस पर पॉजिटिव चार्ज है, कहाँ पर नेगेटिव चार्ज, यानी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की कहाँ कमी हो कहाँ अधिकता है, वो कैसे पता लगेगा अपन को, Inductive Effect के द्वारा। अभी हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट किधर होता है, मूवमेंट किस साइड में होता है। और कोई रिएजेंट है और रिएजेंट में न्यूक्लियोफाइल की तरह कौन कार्य करता है, इलेक्ट्रोफाइल की तरह कौन कार्य करता है, तो अपनी पूरी मैकेनिज्म आसानी से हो जाती है। हमें जो प्रोडक्ट है वो बिल्कुल सही सही प्राप्त होता है। वो क्या होता क्या है कि जो पॉजिटिव चार्ज वाला है वो नेगेटिव से ऐड हो रहा है और नेगेटिव वाला पॉजिटिव से ऐड हो रहा है। ये तो रिएक्शन हो रही है यहाँ पर। न्यूक्लियोफाइल के पास इलेक्ट्रॉनों की डेंसिटी ज़्यादा है, इस पर नेगेटिव चार्ज है, लोन पेयर वाले भी हो सकते हैं। आगे हम अगले वीडियोज़ में आगे डिस्कस करेंगे जब रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ेंगे। और इस कार्बन में क्या है, पॉजिटिव तो पॉजिटिव नेगेटिव से जुड़ रहा है, और इसी प्रकार ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज है तो इससे इलेक्ट्रोफाइल जुड़ा है जिस पर पॉजिटिव चार्ज है। तो यहाँ पर इस प्रकार से रिएक्शंस ऑपरेट होती हैं। अब यहाँ पर Inductive Effect का क्या रोल है वो देखिए आप। यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड और एसीटोन, ये मैंने कार्बोनिल कंपाउंड्स में यहाँ पर दोनों हाइड्रोजन जुड़े हुए कार्बोनिल ग्रुप से, ये कार्बोनिल ग्रुप है अपना, यहाँ पे एक सी एच थ्री और हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, इस यहाँ पर दोनों सी एच थ्री जुड़े हुए हैं। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि रिएक्टिविटी हो रहा है towards the nucleophilic addition reaction. Nucleophilic addition reaction किस में फास्ट होगी, तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन उसमें फास्ट होगी जिसमें जिस कार्बोनिल कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा से ज़्यादा होगा। क्लियर? तो फॉर्मेल्डिहाइड में हाइड्रोजन लगा हुआ है, हाइड्रोजन कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा। यहाँ पर एक सी एच थ्री ग्रुप है जिसका प्लस आई लग रहा है, तो यहाँ इस कार्बन कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज को थोड़ा न्यूट्रलाइज कर देगा, उसकी थोड़ा कम कर देगा। और यहाँ पर दो सी एच थ्री ग्रुप जुड़े हैं जिनका प्लस आई इफेक्ट लग रहा है, तो ये और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बन को देंगे, जहाँ से जिसके कारण यहाँ पर इस कार्बन कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज में और ज़्यादा कमी आएगी। और न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम चाहिए उस सेंटर पर। तो जहाँ पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा से ज़्यादा होगा, न्यूक्लियोफाइल का अटैक उस वहीं पर आसानी से होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पर है, इस फॉर्मेल्डिहाइड में, फिर एसिटल्डिहाइड में और फिर एसीटोन में। तो ऑर्डर क्या होगा, सबसे ज़्यादा इसमें, फिर इसमें और फिर सबसे कम एसीटोन में। क्लियर? ये ऑर्डर हो गया न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का।
अब बात करते हैं reactivity of alkyl halides. Alkyl halides के रिएक्टिविटी को निकालने में Inductive Effect किस प्रकार से हेल्प करता है। तो यहाँ पर देखो वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री alkyl halides अपन ने ले रखे हैं एग्जाम्पल में। इन alkyl halides की रिएक्शन जब A G, A G N O three के साथ करवाते हैं, सिल्वर नाइट्राइट के साथ करवाते हैं, तो ए जी सी एल का हमें अवक्षेप प्राप्त होता है। तो वन डिग्री में कोई अवक्षेप नहीं बनता, टू डिग्री में भी कोई अवक्षेप नहीं बनता, थ्री डिग्री में अवक्षेप बनता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे जब ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो C L minus, C L minus ion बाहर निकलता है। सी एल माइनस आयन जब बाहर निकलेगा तो यहाँ पर वन डिग्री कार्बोकेटाइन, यहाँ टू डिग्री और यहाँ पर थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन बनता है। और थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन मोर स्टेबल होता है, तो जो कार्बोकेटाइन मोर स्टेबल होता है वो आसानी से बनता है और तुरंत बनता है। क्लियर। तो थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन मोर स्टेबल होने के कारण आसानी से ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट कर जाता है, क्योंकि यहाँ पर ए जी एन ओ थ्री के साथ जब थ्री डिग्री alkyl halide की रिएक्शन होती है तब थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन अपन को प्राप्त होता है, जो कि मोर स्टेबल होता है। जबकि यहाँ पर टू डिग्री और वन डिग्री लेस स्टेबल होते हैं, तो यहाँ पर रिएक्शन नहीं होती या बहुत ही हार्डली होती है। क्लियर। और एग्जाम्पल देखो, जैसे यहाँ पर ये बेंजिल क्लोराइड है। क्लियर। यहाँ पर जब ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराते हो तो ए जी सी एल का अवक्षेप प्राप्त होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सी एल के माइनस के निकलने के बाद यहाँ जो पॉजिटिव चार्ज आता है वह स्टेबलाइज होता है। क्लियर। उसी प्रकार यहाँ पर ए जी एन ओ थ्री के साथ जब रिएक्शन होगी तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज भी स्टेबलाइज होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है वो इस प्रकार से डीलोकलाइजेशन होता है। यहाँ पर सी एल है, इसकी रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पॉजिटिव ये बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन प्राप्त होता है, ये भी मोर स्टेबल है, तो ए जी सी एल का अवक्षेप अपन को प्राप्त होगा। इस वाले केस में आप देखो चौथे वाले में, थर्ड वाले में यहाँ से जब सी एल माइनस निकलता है तो इसका जो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आता है वह इस ऑक्सीजन के लोन पेयर के द्वारा स्टेबलाइज होता है, इसलिए यहाँ पर सी एल आसानी से निकल जाता है और ए जी सी एल का अवक्षेप अपन को प्राप्त होता है। यानी कि सी एल माइनस के निकलने के बाद में जो पॉजिटिव चार्ज आता है वो स्टेबल होना चाहिए। अगर वह स्टेबल नहीं है वो कार्बोकेटाइन तो ए जी सी एल का अवक्षेप अपन को प्राप्त नहीं होगा, रिएक्शन नहीं होगी। अगला एग्जाम्पल, यहाँ पर ए जी एन ओ थ्री देखो, यहाँ पर जब सी एल माइनस आयन निकलता है तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आता है और ये एरोमेटिक स्पीसीज अपन को प्राप्त होती है, इसलिए ए जी सी एल का अवक्षेप बन जाता है। इसी प्रकार यहाँ से भी जब निकलेगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा और यहाँ पर भी ये भी स्पीसीज क्या होती है, एरोमेटिक होती है, तो इसलिए ए जी सी एल का अवक्षेप प्राप्त होगा। क्लियर। ये बात हो गई इन एप्लीकेशंस की।